बाजार में एक और एक्षिन पेक्ट दिन के लिए जहान लगातार तीन दिनों से रिकॉर्ड बनाने के बाद बाजार आज फिर से नए रिकॉर्ड हाइस पर पॉंचे किया है तैयारी में तो गैप से खुलेंगे, रिकॉर्ड बनेंगे, उसके बाद क्या कल है, वायदा करु और नमस्कार मैं हूँ दिपांशु भंडारी दमदार तेजी है भारतिय बाजारों में दमदार तेजी है ग्लोबल मारकेट में नई रिकॉर्ड आते वे दिख रहे हैं तो अनल जी बताईए ये रिकॉर्ड रन जो आप कहने चलेगी उसके लिए आज की बड़ी बाते क्या ह उपर है तो यानि की तेजी का माहोल बरकरार है चाहे वो कल की ट्रेडिंग देखें चाहे आज की कच्चा तेल ये भी उचला है चार परसंट की बड़ी मजबिती के साथ नो महीनों की उच्चाईयों पर 48 दोलर के करीब पहुंचता हुआ दिख रहा है लेकिन फिलाल हम अब जून 2021 तक PCA से बाहर आएगा और ये बड़ी खबर है साथ ही 16-18,000 क्रोन के NPA Resolution का प्लान बैंक ने तयार किया तो बैंक टर्नराराउंड होने वाला है ये एक और बड़ी खबर है जिसके लिए आपको करनी है तयार है तो यह है देर सारे ट्रिगर जिन पर रखिए बिलकुल अनल जी तो शांदार खबरे आ रही है बाजारों के और बैंक से एक बार फिर से फोकस में रहेंगे सर ये जो 30,000 की दौड है कल हम इसके बारे में बात भी कर रहे थे इसमें डाव तो आगे आ गया तो क्या आज अब बैंक निफ्टी भी इस लेवल को चुएगा और बैंक निफ्टी अब डाव से आगे जाने की कोशिश करेगा? अब दिवाली के दिन मोरे ट्रेडिंग छोड़ दो जाए एक गंटे की ट्रेडिंग होती लिएक हमारे हाव डे वाला सिस्टेम अब ही शुरू करना चाहिए लेकिन अभी निए अभी नहीं जब market खराब हो तब करिए अभी तो बार्केट ऐसा है कि Saturday Sunday भी आप खोल दें और इस बार तो सोमवार को भी चुटी है बाजार बन्द है तो इसी उम्वार को खरीदने को नहीं मिलेगा तो जो अभी खरीदना अभी खरीद ले तो ये बहुत कुछ एक्षिन होन निकलेगा भी और देखते हैं 30,000 के ऊपर की क्लोजिंग इंट्रेस्टिंग होगी अभी भी बैंक निफटी अपने लाइफ टाइम हाई 30,600 के आजपास से काफी दूर है काफी दूर से मतलब आप देखे कितना 32,600 के लाइफ टाइम हाई के तरफ क्यों बैंक निफटी ना बढ़े अगर निफटी 12,430 के लाइफ टाइम हाई से इतना उपर आ चुका है कि लगबग 8-9% उपर है तो फिर बैंक निफटी 8-9% नीचे क्यों तो बैंक निफटी में जबरदस धमाल, जबरदस एक्शन, जबरदस तेजी अभी भी रहनी चाहिए हाँ ये अलग बात है कि अगर बागार में कभी कर्रेक्शन हुआ तो उसकी लिडर्शिप भी बैंक से आती वो तो ठीक है, वो तो आपको पता है कि वो हाई बिटा है से पार किया तो 30, 650, 30, 850 लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है एक बार 30, 530, 600 की बादा को पार करके अगर बैंक निफटी टिग गया तो फिर लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ेगा फिर वहाँ से डेड़ 2000 पॉइंट की तेजी और बैंक निफटी में बन सकती तो बड़े ए अब बैंक निफटी की बारी है और जिस तरह से कल से participation आना शुरू हुआ है वापस leadership भी आती है दिख रही है पर सवाल यही बनता है वैसे तो तेजी का महौल है और अब बैंक निफटी के record पर भी नजर रखेंगे यहां से जो 2500 पॉइंट्स दूर है पर उसके बाद क्या स सर वैसे तेजी का महौल है पर यहां पर कुछ caution के संकेत हैं या कहीं बाजार थमते हो दिखते हैं या फिर जिस तरह से F.I.S. खरिदारी कर रहे हैं यह तो रुकने का नाम ही नहीं लेंगे देखिया अब जब तक F.I.S. के पैसे आ रहे हैं और डॉलर्स आ रहे हैं तब तक तो कोई चिंता की बात है नहीं ठीक है और 55,000 करोड अगर किसी एक महीने में F.I.S. खरीद डाले हैं और वो भी तब जब कि महीना खत्म ना हुआ हो अभी भी टाइम है महीना खत्म होने म तो फिर क्या इसका मतलब क्लियर कट है कि F.I.S. के पैसे आ रहे हैं और F.I.S. के पैसे आने के अपनी वज़े है दीब देखिये पहली चीज़ कोरोना के बढ़ते मामलों के बजाए बाजार और F.I.S. पूरी तरह से फोकस इस बात पर करें कि ठीक है अभी डर है फिर से बढ़ने का प्रतिबंद बढ़ने का एक चीज़ तो लगबख यह मान कर चलें कि लगबख सारे लोग अब यह मान कर चलें कि कुछी भी हो जाए लोग डाउन तो नहीं करेंगे और बात तो महीने दो महीने की है फिर तो वैक्सिन आपके हाथ में होगी और तो एक तो यह आउटलुक है कि कितने लोग कोरोना से प्रभावित हो रहे हैं उसके बजाए कितने जल्दी कोरोना के ट्रीटमेंट और वैक्सिन हमारे हाथ में आएंगे उस पर फोकस है दूसरा फोकस इस बात पर है दीट कि सिर्फ एक या दो कम्पनियों पर डिपेंडेंट नहीं है को अरे एक देश में कोई कोई कम्पनिया हैं जो अपने अपने हिसाब से वैक्सिन बनाने की तैयारी कर रही है और शायद एक ही साथ आप देखेंगे उसके बाद मैने पंदा दिन में धेर सारी कम्पनिया वैक्सिन लॉंच करेगी तो उसका फाइदा ये होगा दीप कि वैक चान्वें परसंट प्रभावी बता रहे हैं और उन्में 20-30,000 लोगों पर एक्सिन्मेंट किया है भारत बायो टेक हमारे यहां ट्राई कर रहा ही है सिरम इंस्टिटिटिट ट्राई कर रहा है तो हंदुस्तान में इतनी सारी कम्पनियां जो कर रही है अमेरिका येरोप मे तू निकालने और इस दो तीन महीने निकालने में आपके पास दो बड़े हतियारे बाजार में तेजी करने के पहला Biden साप आने के बाद जो की कुरोना के मामले बढ़ने इसके अलावा अब जब economic recovery अगर फिर से कोरोना के मामले आते हैं वो ठंडी पढ़ती भी दिखती तो 2023 तक का तो license ही आपके पास की 0% interest rate रहने वाली अमेरिका में उसके उपर stimulus package आग में गी का काम करेगा और liquidity भरपूर है और बढ़ेगी तो उस बढ़ती भी liquidity में आप देखे और liquidity होगी तो यह सारे कारण है इसलिए अभी valuation और बाकी चिंताएं पीछे ये कोई खत्म नहीं होती है चिंता किसी तरफी खत्म चिंता ना हो और जिस दिन मार्केट में ऐसा होगा उज दिन फिर बाती कुछ और होगा जिस दिन तो दोनों तरफ होती है लेकिन आपको उस हिसाब से अपनी पोजिशनिंग करनी है यह दियान में रखे जी दी बिल्कुल तो नज़र रखते हैं वैसे मार्केट में ऐक्शन भरपूर है पर जिस हिसाब से मोमेंटम है उसी हिसाब से चलना ज़रूरी रहेगा अच्छा जब एक बात है इंडेक्स पर तो हम नए रिकॉर्ड लगातार आते हुए दिख रहे हैं ब्रॉडर मार्केट में भी आक्शन भरपूर है और जो हमारे ब्रॉडर मार्केट के इंडेक्स है वहाँ पर भी हम रिकॉर्ड आ रहे हैं कल यूएस के भी जो स्मॉल बहुत पसंदाते हैं और एक लेवल पर मिटकेप्स पसंदाते हैं तो अभी आप देखिए बारा से तेरा जार आने में आपको सिफ चौदा दिन चौदा ट्रेडिंग सेशन लगे यह एक फिनोमेनल रन है इसका मतलब क्लियर कट यहां पर जो खरीदारी हो रही है वो उखने की कोशिश करते हैं तो वहां पर होगा यह बैट वहां पर आपको जो खरीदारी शिफ्त होते दिखेगी वह मिटकेप और समॉल केप शेड़ों में होती दिखेगी तो अब इस बात की पूरी संभाव ना मन सकती कि है मिटकेक और समॉल केप शेयरों में भी आपके लिए वक्त बढ़ता हुआ नज़र आ सकता है तो mid clip small smarter शेरों से अब शेयर एक्शन मिटकेप स्माल केप शेरों की तरफ भी बढ़ेगा क्योंकि आप वैलिएशन गेप देखेंगे कि अगर किसी सेक्टर की नंबर वन नंबर टू कमसी इतनी महंगी ट्रेड कर रही है तो नंबर तीन नंबर चार इन्होंने क्या गुना किया है नं मिटकेप स्माल केप शेर्स के लिए अच्छा समयानी की तयारी में कई सारे सेक्टर से जहां पर हम बढ़िया मूब जद देख रहे हैं तो बाजार में आक्शन भरपूर रहेगा चलिए सर फिर आक्शन की शुरुवात करते हैं आज तो काफी सारी चीजों के बारे में बा कोशस साइड में बस हलका सा बदला अगर आप देखना चाहें तो हलका सा यह है नूटरल से कोशस सेंटिमेंट पॉजिटिव है ट्रेंड पॉजिव है 12925 12975 आज के लिए डे सपोर्ट जों है उपर में 13150 13200 यह रेंज जहां तक निफटी जाने की कोशिश करेगा आज औ कि आपके पास में कोई data है नहीं कि कहां जा सकता है कितना जा सकता है मैं तो charts देखता नहीं charts पर शाइद फिर भी data आ जाते हो मैं तो purely वाइदा कारोबार के data देखता हूँ तो अब मेरे लिए वाइदा कारोबार के data में काया हर 100-100 points उपर जहां-जहां calls में open interest है वो एक level को पार किया अगला 100 point दूसरे level को पार किया अगला 100 point ये इस तरह की range मेरे लिए बनते वे दिखेगी तो मेरे लिए अब 13,250, 13,300 ये अगला level होगा उसके बाद eventually 13,350, 13,400, 14,450, 13,500 इस तरह से level आते वे दिखेंगे बैंक दिख्टी 39,250, 14,450 ये आपके लिए support zone होगा आज के लिए 33,350 इसको 33,350 कीजिएगा 33,300, 34,50 ये आपके लिए ऊपरी range होगी 33,300 से 34,50 उसके उपर अगर निकले तो 36,50, 38,50 की range तक बैंक दिख्टी जाने की कोशिश कर सकता तो उपरी range 33,300 से 34,50 की लेकर चलिए आप निफ्टी दिन की छोटी range 13,000, 13,150, मीडियम range 12,945, 13,200 ज्यादा संभावना है कि हम मीडियम range से काम चला लें फिर भी X,YD के ठीक एक दिन पहले थोड़ी और बड़ी range हाथ में रखना ठीक रहेगा 12,925, 13,250 ये आज के दिन की आपके लिए होनी चाहिए बैंक डिफ्टी 29,600, 30,150 दिन की छोटी range 29,450, 30,300, 30,250, 30,300 के आसपास हलकी रुकावट का लेवल है दीप यहां कहीं रुकना चाहिए और इसे पार किया तो 29,250, 29,425, 450, 425, 450 के आसपास higher range बनेगी आज के लिए बैंक डिफ्टी की इसे पार करन थोड़ा मुश्किल होगा 30,500 पर highest open interest भी है calls में तो वहां हम रुकेंगे लेगि उसे पार किया तो फिर आप और एकात दिन टिग गए और हफते की closing दे तो फिर आप यह ना lifetime high की बात करेंगे 32,600 की तरफ बढ़ने की कोशिश होगी बैंक निफ्टी के लिए यह साफ दिख आया है वो 30,500 से लेकर 31,000 की रेंज है जिस इस 1500 पॉइंट की रेंज में बैंक निफ्टी ने बहुत वक्त बिताया है तो इस यह रेंज ऐसी होगी बैंक निफ्टी की जहां पर आपको लोगों की तरफ जो long term investors है उनकी तरफ profit booking आती दिखेगी और वो रेंज है 30,500 से लेक देखते रहेंगे जी दीब बिल्कुल तो रेंज अच्छी निकल कर आ रही है लेवल्स भी इंट्रेस्टिंग है आज के ट्रेड के लिए रिंज जो अनल जी ने बताई वहां पर आप नज़र रखे अच्छा सर जो FIS की positioning है जो PCR के संकेत हैं वहां से क्या समझना चाहिए और साथ ही जो existing position से महाँ पर क्या रहाए देंगे लीप एक इंटेस्टिंग चीज है कि FIS की net long बढ़ी नहीं इंडेक्स में कल इतनी तेजी के बावजुद हो एकदम maintain है 79% के आसपास तो अब FIS stock specific buying कर रहे हैं बजाए इंडेक्स में basket खरीदने के पहली चीज दूसरी ची और expiry के लिहाद से नहीं होता तो मैं यह जरूर आपको कहता कि 78% oversold है मार्केट और इस और बोट मार्केट में आपको profit book कर लेना चाहिए यह जरूत से ज़्यादा हो गया लेकिन problem क्या है problem यह कि monthly expiry यह weekly भी नहीं है monthly expiry के दिन data बहुत होता है और ऐसे में monthly expiry के दिन या और उसके एक दिन पहले putcon ratio को absolute number में देखना कई बार गलत होता है इसलिए 78% का putcon ratio और बोट तो है इसमें कोई doubt नहीं alarming नहीं है देखिए दोनों और बोट और alarming का फरक्त समझसे है ठीक उसी तरह से समझे कि किसी IPO में avoid की राही दी जाती है और किसी IPO में long term risk लेने वाले की राही दी जाती है वैसे alarming और कोशिश में फरक है बिल्कुल यह तो मामला गड़वर है, बहुत ज़्यादा पूट कोल रेश्यो है, लेकिन मंथली एकस्पाइरी के एक दिन पहले आप इस तरह के डेटा देखेंगे, और इस्पेशली जब माहुल टेजी का बहुत ज़्यादा हो, तो आप ऑप्शिन्स में ज़्यादा इंडियाविक्स कमफर्टेबल है, एक परसेंट बढ़कर आया है, ठीक है, अब आईए आपको लॉंग पोजिशन जिनके वो बता दूँ, जो इंट्राडे टेडर से वो 12975 पर स्टॉप लोस रखें अपना, और अपनी तेजी की पोजिशन को केरी करें, क्लोजिंग बेस इस पर 29200 का होगा, इन दो स्टॉप लोस को फोलो करें, आप अपनी पोजिशन अगर तेजी किये तो, शॉर्ट पोजिशन में इंट्राडे का स्टॉप लोस होगा, 13100 का, इसके पार खुलेंगे, खुली रहें, अब शॉर्ट रहने में कोई समझदारी नहीं है, कल भी शॉर्ट कार्ट लेजिए, और निकल जाएए, बैंक निफ्टी 30,000 का स्टॉप लोस है, अब उम्मिद करता हूँ, उसके आसपास या उपर खुलेंगे, और वहां से आपको निकल जाना चाहिए, तो फिर बैंक निफ्टी में भी 30,000 पार हो जाए, तो शॉर्ट कार्ट ल 975 के स्टॉप लोस के साथ, 13,150, 13,175, 13,200, 13,250, इस चार टार्गेट रखिया आप, ठीक है, और जो लोग बेचिना चाहते हैं दीप, जो एग्रिसिव ट्रेडर है, वो बेचे, क्योंकि अलड़ी बेचने के लिए आपके साथ ही लोग बहुत है, बहुत शॉर्ट कर करके बैठें, आप आग में गी डालने का काम न करें, फिर भी क्या है, आपके मेरे बोलने से तो ऐसा होगा नहीं, जिनको शॉर्ट करना वो तो करेंगी, और हर एक लेवल पे करेंगे, तो जो नहीं किये बगएर रह नहीं सकते हैं, मुझे तो कर नहीं है, मैं तो करूंगा और एग्रेशिव सेलर्स, और एग्रेशिव सेलर्स को 13175, 13250 की रेंज में बेचना है, और वहां पर आपको स्टॉप्ट्रोस लगाना है, 13300 का, 13150, 13135, 1325, ये चार टार्गेट के लिए आप बेच सकते हैं, और ट्रेल करते चले, ये आपके लिए बेचने के राए होगी जो लोग Bank Nifty खरीदना चाते हैं, वो खरीदे 29400 के स्टॉप्रोस के साथ, ये आपके लिए Bank Nifty में खरीदारी की राए होगी, 29900 पहला टार्गेट है, उसके आजपास उपर खुलने चाहिए, 30150, 3250, 3300, ये तीन टार्गेट हैं और उपर के इसके बाद, 3425 और 3500 तक के टा टार्गेट हैं, और 3500 पार हुआ, तो 3650, 3850 तक के भी तैयारी Bank Nifty की हो सकती है, और इसलिए अगर जो बेचना चाता है Bank Nifty, एग्रिसिव ट्रेडर है, माफ कीजिएगा, उन्हें बेचना है, 3450, 3650 की रेंज में, ये रेंज ठीक है बेचने के लिए, और आपको स्टॉप् 3050, 3150 और 3050 तक के टार्गेट के लिए, आप एक बार भी उपर की तरफ बेच सकते हैं, और बेचने की राय में इसलिए दे रहा हूँ, 3500 पर हाइस ओपन इंटरेस्ट है पूट्स में, तो एक बार की वहाँ रुख सकता है, ये ध्यान में रखिए, जी एक इंटरेस्टिंग ट्रेंड जो आपने इसी सीरीज से एक एक स्प्रेंड करना शुरू करा है कि जैसे जैसे एफनो बैन में स्टॉक्स बढ़ते जाते हैं, मार्केट सेंटिमेंट कॉशस होता है, बाहर निकलते जाते हैं तो थोड़ा सेंटिमेंट अच्छा रहता है, अब तो सिर्फ 5-6 स्टॉक्स बैन में हालकि एक स्पैरी से एक दिन पहले तो वह वी एक फैक्टर है, कितना इंट्रेस्टिंग रहेगा ये फैक्टर सर। आप रोल ओवर नहीं कर सकते हैं, आपको पोजिशन छोड़नी ही पड़ती है, फ्रेश पोजिशन आप नेक्स स्रीज में बना नहीं सकते हैं, तो इस वज़े से आप देख रहे हैं कि एक्सपाइरी की वज़े से, ने तो आम तोर पर आप दिखिए, पहले कभी भी, मतलब अब एक्सपाइरी के हफते में स्टोक हार्डली कभी बेंड में जाते थे, जाते ही नहीं है, अब आज देखे, आज फिर से एक दिन में वापस टार्टा मोटर बेंड में भी आ गया है, जबकि पता है कि कल वापस निकलना है, तो इसका मतलब क्लियर कट है, एक तो वो मार अपनी कम करने है, और जैसे ही बेंड से बाहर निकलता है, वापस खरीदारी या विक्वाली उन्हें जो भी ट्रेड लेना है, वो भी आ जाता है, तो इस से मैं इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लेकिन एक चीज़ ज़रूर करूँगा, इन इस स्टॉक्स पर नज़र रखे प्रिदारी हुई है, कल भी हमने देखा 45,000 क्रोड फिर से पंप इन करें हैं, क्या समझना चाहिए सर्फ डेटा के लिहास से जो फंड आक्शन है, भाई सब समझना तो उनको जो पैसा लगा रहे है और दमदार लगा रहे हैं आप और हम क्या करेंगे, लेकिन बढ़िया ब मैं 93 से मार्केट ट्रेक कर रहा हूँ, और कितने साल हो गए, 93 का मतलब 27 साल होने आए, लग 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 यह वाला साल 2020 जासा साल मैंने अपनी जिन्दी में कभी नहीं देखा, और मार्केट में जितने लोग हैं, सब इस बात से सहमत होंगे, कि क्या इतना शार्फ फ जिसको करते हैं बहुत तेजी सा है, वो तो चलो ठीक है, फिर भी कि चले आ सकता है कि सेंटिमेंट खराब हो यह हो, और क्योंकि पूरा विश्वे जाम हो गया, आपका गरों में केद हो गया, तो यह तो पहली बार होगा, लेकिन जिस तरह की शार्प रिकवरी हुए, आज यह महिने में 55,000 क्रोड की FIS की खरिदारी, यह पहली बार देखिए, अनेक्सपेक्टेड देखिए, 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 मैं खुद पहले सोच रहता कि शायद MSA Rebalancing की वज़े से 28-30,000 क्रोड का फ्लो आना है, वो आ जाएगा, उसके बाद क्या, लेकिन यह तो कहीं सीखने को मिली है, तो इसलियाद से यह एक और लंडिंग है, कि FIS कभी भी कितना भी खरीज सकते हैं, और सबसे बड़ी बात है, गरिली फॉंड कितना भी बैचे है, उसके बावजूद भी रुखने का नाम नहीं, तो डेटा बहुत मजबूत है, 45,000 क्रोड का, हाँ, बिल्कुल, तो जबरदस्त डेटा आ रहे है, FIS की तरफ से, और खरिदारी बरकरार है, सर, क्यूंकि एकस्पाइरी से एक दिन पहले है, तो आज वाइदा कारुबार से क्या संकेत लेने चाहिए, और कौन से लेवल्स पर आपकी नज़र रहेगी? 13,000 ही सबसे इंपोर्टन लेवल है दीप, और वो इसलिए कि 13,000 के पुट पर 37,000 शेरों का ओपन इंटरेस्ट है, और उसमें भी 27,000 शेर कल ही जुड़ है, तो ये 27,000 शेर पुट राइटर्स कल के हैं, तो 13,000 जब तक होल है इंट्राडे में, तब तक तो आपको टेंशन लेनी नहीं, अगर आप 50-75 कोई नीचे आ भी जायें, लेकिन 13,000 होल करते रहेंगे तब तक आप मजबूत ही है, बिलकुल कॉन्फिदेंस रखिए, असली कमजोरी तब शुरू होगी जब आप 12,965 के नीचे ट्रेड करना शुरू करेंगे, तो ही आप कमजोरी फील करिए अधरवेस तो फील भी मत करिए पहली चीज, तो और एक और चीज इंटरेसिंग बताता हूँ, आप 13,000 के उपर बंद हो हैं, अब तो मैं आपको पूछूँगा अंदाज लगाई है तो आप बड़ावारा लगाएंगे, इसलिए मैं पूछूँगा नहीं, मैं सिधे ही ब अगर पार किया, तो एक करोड पैसर टलाग शेर निफ्टी के ऐसे होंगे, जो कॉल राइटर शॉट होंगे, अब आप देख लिए, अब मैं जब बताओ, कि क्या निफ्टी नीचे आएगा, इसलिए मैं बार-बार कहरा हूँ, भले ही बैंक निफ्टी परसेंटेज के लि थोड़ा रिटर्न कम भी मिलेगा, तो कोई दिक्कत नीचे नहीं जाना चाहिए, वो उसके लिए निफ्टी है, तो निफ्टी में इतने शॉट्स हैं कि पूछे मत, तो इसलिए अब वो नीचे जाएगा नहीं इस हिसाब से, आज और कल बहुत मुश्किले की बड़ा करेक कि डेटा बहुत मजबूत है, शॉट्स बहुत हैं, तो उस हिसाब से हर एक लोगर लेवल पर शॉट्स का सारा आपको मिलेगा, ये तो बात होगी निफ्टी की, बैंग निफ्टी, 30,000 हाइस ओपन इंटेस्ट हैं, बैंग निफ्टी के कॉल्स में 10,000,000 का, आप 30,000 के पा आपको सपोर्ट देने का काम करेंगे, और इन्हें पता है कि आज और कल में ही इनका काम खतम होना है, ये एकस्पारी कल है, तो निफ्टी के बाद कल पहली बार बैंग निफ्टी में भी थोड़े शॉट्स बनने के संकेता हैं, और 29,500 के ऊपर जो बैंग निफ्टी बंद तो नज़र रखते हैं और ये क्या शॉट कवरिंग एक और बढ़िया राली आज के लिए ट्रिगर कर सकती है या नहीं, चलिए आज आपके लिए एक और स्पेशल गिफ्ट है, अनल जी की तरफ से बिगुल बजाते हैं, स्टॉक अफ दे डे का बताएं सर कौन से स्टॉक चुना आज के लिए दीप डॉक्टर रेडिस के फ्यूचर में खरिदारी करने की राये, कल भी आपने देखा कि काफी मजबूती के साथ बंद हुआ है, और देर शाम जो खबर आई है, रेषय की तरफ से वो बड़ी इंट्रेस्टिंग है, स्पुतनिक जो वैक्सिन ये बना रहा है, कोरोना से प्रभावी है, लेकिन अब ज्यादा बड़े सेंपल पर उन्होंने टेस्ट किया है, और उस सेंपल को टेस्ट करने के बाद एक अच्छी खबर आई कि 95% इफेक्टिव दिखा रही पहली चीज, दूसी चीज अच्छी है कि इसका प्रोड़क्शन और डिस्टिबिशन हिं संबावना है, हमारे यहां, यहाँ पर डॉक्टर रेडिज के साथ इनका करार है, और जनवरी तक वो उम्मीद करें कि डिस्टिबुशन के लिए ये वैक्षिन तयार हो जाईगी, तो वैक्षिन जनवरी तक मिल जाएगी, हिंदुस्तान में बंदेगी, हिंदुस्तान मे बनेंगे दीव वह 4970 5000 5000 10 तक के टार्गेट हैं जहां तक जाने की कोशिश डॉक्टर रेडीज की और सकती तो यह वह स्टॉक है जिस पर आपको फोकस करना चाहिए जी दीव बिल्कुल तो डॉक्टर रेडीज यह है एक स्टॉक यहां पर नज़र रखे और कल भी इसमें थोड़ा मोमेंटम था आज और बढ़िया तेजी आपको यह दिखा सकता है तो यह है स्टॉक ओफ दे आपके लिए पर चलिए कुछ और स्टॉक्स पर फोकस करते हैं थोड़ी सबसे पहले ट्रिगर्स पर नज़र रखे आप देखे सीमेंस के जो क्यू फोर एफ़ए ट्वेंटी के नंबर्स है वो आज आते वे नज़र आएंगे साथी इंटरम डिविडेंट पर भी आज जो है बोर्ड इस पर विचार कर सकता है क्योंकि इनके फिनांशल एर इंडि जो है वो सेप्टेंबर है साथी कैबिनेट की मीटिंग है आज सुबह साढ़े दस बजे तो वहां से किस आपकी डेवलपमेंट्स होती है क्या नतीजे निकल कर आते हैं वो देखना ज़रूरी होगा इनफाक्ट आज से फ्लाइट में अगरा बैठते हैं महराश्टा आने क इनका OFS अपडेट है देखे कल नॉन रिटेलने विश्कुली के लिए ये खुला था OFS जहां पर 2.7x टाइम जो है ये सब्सक्राइब होता हुआ दिका है रिटेलने विश्कुली लिए आज OFS खुलेगा जिसमें रिटेलने विश्कुली को 12% अतरेक्त डिसकाउंट दिय जाएगा पेरेंट कंपनी दरसल 4.5% ओफिस के जरीए अपनी इस्चेदारी बेच रही है और 578.60 पैसे प्रतिशेर का भाव है इसके अलावा आयो बी यहां पर जी बिजनिस एक्स्क्लोसिफ खबर हमने आपको दी कि जून 2021 तक हो सकता है आयो बी जो है वो PCA से बाहर हो जाएगा मार्स 2021 तक दरसल 18,000 करोर रुपे की रिकावरी पॉसिबल है इन फाक्ट यहां पर यह बताया जा रहा है कि अगले 3-6 महिनों में काफी सारे NCLT में जो केसे से उनका रेजोलूशन हो जाएगा तो यहां पर आयो बी के लिए काफी बहतरीन खबर ही आती वी नजर करा रही है साथी मुत्त फिनांस आर बी आई जो इनका आई डी बी आई एमसी को खरीदने की रिक्वेस्ट थी उसको रिजेक्ट कर दिया है तो मुत्त फिनांस के लिए डेफिनिट्ली एक निगेटिव खबर साबित हो सकती है बिल्कुल तो यह हैं कुछ खबरों वाले स्टॉक्स आई कुछ और स्टॉक्स जानते हैं वरुन के साथ गुड मॉनिंग वरुन बताईए गुड मॉनिंग जिब देखें सबसे पहले तो आयार भी इंफ्रा आगरा इटावा का जो बिल्ट ऑप्रेट ट्रांस्फोर प्रोजेक्ट है उसके लिए इस कंपनी को कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिल चुका है और अब इस कंपनी की जो सबसीडर ही है करीब 70% अधिक टोल जो है उसको ये वसूलेंगे श्नाइडर इलेक्ट्रिक खबर ये है कि उस न्यूस पेपर रिपोर्ट से सजेश्ट कर लिए कि लियूमिनेस पावर का जो कारोबारे वो ये बेचने की योजना बना दियो इसके लिए सिटी को इन्हों ने अल्रेडी जो एपॉइंट जो है गोजेज इंडाश्री यहां प्रमोटर्स के तफ से बाइंग हुई है 18 से 19 नॉमबर के बीच में प्रमोटर्स ने 6.57 लाग शेर जो है उनको खरीदा है यूपियल प्रमोटर्स ने 19 और 20 नॉमबर को 1 लाग शेर खरीदे हैं और पानामा पेट्रो यहां पे प्रमोटर्स में 20 और 24 नॉमबर को 2,11,000 शेर जो है उनको खरीदा है तो यह कुछ ट्रेड से जिसके आपको नसर रखती है बिल्कुल तो कुछ फंड आक्शन हुआ है प्रमोटर आक्शन है और साथ ही खबरोवाले स्टॉक्स भी हैं आई आज देखते हैं ब्रोकरिजिस का क्या कहना है F.I.R. में गुड मॉर्निंग आशिश आज की रिपोर्ट्स के बारे में बताएं गुड मॉर्निंग देपांचू टाटा मोटर सी लेसी की रिपोर्ट है खरीदारी किराय को बरकरार रखा है 220 रुपे के लिए 602 जो है कल की क्लोजिंग है मानरे की चाइना में अगर आप देखे तो JLR की वॉल्यूम्स में बढ़िया रिकावरी देखने को मिली और खर्चों में जो कंपनी कटौती कर रही है इसका भी एक फायदा देखने को मिलगा लेकिन UK और EU में अगर आप देखे तो कारोबार थ उसको पसंद नहीं आ रहा है API कंपनीज पर भी फोकस रखना होगा मेकवारी की पॉजिटिव रिपोर्ट है जहां पर एक आ जा रहा है कि अधिक वॉल्यूम्स के चलते आगे भी ग्रोथ बरकरार देखने को मिलेगी और फिलाल अगर आप देखे तो API सेक्टर के लिए जो रिपोर्ट है खरीदारी किराय को बरकरार रखा है एक हजार चालीस रूपे के लक्ष के लिए आठ सो चालीस जो कलकी क्लोजिंग है यह कहरे कि अगर आप देखे इस वितवर्ष में सिंगल डिजिट ग्रोथ की गाइडेंस है तो जिसके चलते हैं स्टॉक पर पॉजिटि जेफरीज की रिपोर्ट है खरीदारी किराय को बरकरार रखा है और लक्ष देखे साथ सो साथ रूपे से बढ़ा कर आठ सो कर दिया है चैस्तो पैंसर्ट जो कलकी क्लोजिंग है यह कहरे कि नॉन यूलेप कारूबार में बढ़िया ग्रोथ देखने को मिल रही है और वे जिगूल पिक फ़देगा गुद मॉरिंग वागले साब करिये शुब शुरुआत बनाया सर अनिर जी मैं आज टॉक अप देखे नहीं देता हूं आप मुझे कारण पूछिए क्यों क्यों वाइ बढ़िया अच्छ आप बोलेंगे मैंने आपको कॉपी किया अच्छ अच्छ ड़्यडीज अच्छ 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 आदे गंटे में जो बाइं हुए है वो परेमेटर सारे परफेक्ट ने सब्सक्राइज करता है और यह क्रेडिप में ची आपने वी बिल्कुल सही का यह यह पांच अज़ा के उपर आज जाना चेए यह शाहरेवाई उने बेडर मुझे पता नी का होगा यह आज के लिए मैं बोल रहा हूँ और अगर पोजिशनली बात करें तो मुसे लगता है यह 5200 के आस्पा जाना कि यह 5200-5220 का मेरा एक हफ्ते का टार्गेट हो ओके 5200-5220 तक की भी तैयरी हो सकते है डोक्टर रेडिस की लेकिन फिलाल जो आज का टार्गेट है वो 5013 का लेकर चलिए क्या बात है तो आपने मैं आपको बिलकुल भी यह नहीं कोँगा वागले साब कि आपने मुझे कोपी किया है मैं उल्टा कोँगा आपने मुझे सपोर किसी बात है तो आपने मुझे सपोर्ट किया आईए बंसल जी गुड मॉनिंग बताएं सर आपकी पिक सुप्रबात अनिल जी अनिल जी मेरी पिक है HDFC, AMC, HDFC के सारी शेयर चल चुके हैं अभी तक HDFC, AMC ने कुछाल नहीं दिखाई है तो HDFC, AMC में खरिदारी की राया है 24-25, 2425 का एक स्टॉप लोस लगाना है और 2547, 2547 के एक टार्गेट के लिए HDFC, AMC को खरिदने की राया है 2425 का एक स्टॉप लोस होगा और 2547 का टार्गेट होगा, यहां पर खरिदारी करने की राया है 2422 अच्छा यह अकेला नहीं चला है इसका जिम्मा आपको दिया गया है कि HDFC, AMC भी अब चलना चीज़ए इसकी जिम्मेदारी बंसल जी के मजबूत कंदों पर अनिल जी जैसा मर्जी समझ लिए आज का तो बजार ऐसा हो गया है कि मार्किट यह देख रहा है कि जिसकी लाइन टूट रही है वो भाग रहा है जो नहीं चला है वो भाग रहा है तो HDFC, AMC भी एक स्ट्रॉम कंटेंडर है और अनिल जी सिरफ HDFC, AMC नहीं अगर आप देख है टेकनिकली भी फंडामेंटली भी बट फंडामेंटली थोड़ा सा बहतर HDFC ग्रूप ज्यादा अच्छा लगता है तो इसलिए HDFC, AMC को चुना है और टेकनिकल पैटन भी अच्छा है इसका नहीं बिल्कुल जो यह नहीं चले उनका एक कारण भी है वो यह कि पिछले दो-तीन मेनों से थोड़े से म्यूचल फंड में फ्लोज जो पैसा जो आ रहा था उस पर लगाम लगी है थोड़ा सा कम हुआ है इस वज़े से यह स्टॉक ठंडे हुए है हालां कि मार्केट अच्छा है लेकिन इनका इनका जो पैसा बनेगा वो मार्केट के बज़ाए नए कितना पैसा फंड में आता ह उससे बनेगा और वो इन्फोस थोड़े से कम हुए है डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स के उसकी वज़े से यह है बंसल जी आपने तो दे दिया अपना एच्डेफ से एमसी कुनाल जी आपको आज विशेश सुईधा है नोटा की अगर आपने कल बहुत जरूत से ज्यादा से नोटा का इस्तेमाल कर सकते है और अगर आपने पहले बफर में दो चार दिन पहले से काम करके रखाओगे आपको पता ही था बड़े तो आई रही है उस दिन बिजी भी रहूँगा तो बता जीजे पिक आफ दे डे सबसे पहले गड़ मॉनिंग अईल जी गड़ मॉनिंग दिपांशू अनिल जी देखे मैंने काम किया कल भी क्योंकि अनिल जी काम से बच्ष्पाना मुम्किन नहीं है और अनिल जी एक स्टॉक खोजकर के लायाहूँ और वह परसिस्टेंट सिस्टम्स जिसमें कल भी मैं द देख रहा था जब बजार बंद हो रहा था बहुत अच्छा ट्रेक्शन बनता हुआ देख रहा था और मुझे लगता है अनल जी कि इसमें आपको एक तेजी बनते हुए दिखेगी एक डबल बॉटम पैटन चार्ट पर बना है तो 1185 रुपे के साथ परसिस्टेंट में मेरी खरिदारी के राए है पहला टार्गेट 1245 1245 का और दूसरा टार्गेट 1265 रुपे का है तो 1265 के टार्गेट के लिए परसिस्टेंट में मेरी खरिदारी के राए है 1245-1265 यह रखें आप टार्गेट और 1213 के आसपास कल हुआ है बंद आए हिमाशु जी से भी लेते हैं उनकी पिक हिमाशु जी नमस्कार बताएं सर नमस्कार बताएं सर मेरी भी पिक आफ दे है लेकिन जो स्टॉक मुझे पसंद है वो है HDFC लाइफ यहां पर 645-650 का एक ब्रेकाउट देने के बाद स्टॉक ने थोड़ा सा एक शॉट टर्म कंसॉलिडेशन दिखाया है और मेरा इसा मानना है कि आज के सेशन में यहां पर ए देखने को मिल सकते हैं 650 रुपे की नीचे का एक स्टॉप लॉस रेकमेंडीड है और पॉजिशनल टर्म पॉइंट ऑव यू से अनिल जी यहां पर 750 तक की टार्गेट मेरा ऐसा मानना है कि HDFC लाइफ में देखने को बहुत अन्नीय तर्म में देखने को मिलेंगी ओके तो यहां पर आपको HDFC लाइफ में करनी है खरीदारी आईए शुभम जी हमारे साथ जोड़ चुके हैं शुभम जी से भी पूछते हैं शुभम जी करिए शुभ शुरूआत बताईए अपना स्टोक आज का कौन सा है आपका पिक आफ दे डे गुद मॉर्निंग अनिल जी गुद मॉर्निंग देपांसु जी आज का जो मेरा पिक आफ दे डे है वह बंधन बैंक और मुझे लगता है कि बैंकिंग स्पेस में से जो कल हमने एक बैंक टेंफटी में एक ब्रेकाउट भी देखा तो बहुत सारे जो और दुसरे बैंक से जहां पर अभी भी एक कंसॉल्डेशन देखने को मिला है वहाँ पर मुझे लगता है कि आज एक ब्रेकाउट आता वा दिखना चाहिए और बंधन बैंक में स्पेसली अगर हम डेटा वाइस देखें तो 360 के स्ट्राइक पे हेवी कॉल राइटिंग है और मुझे लगता है क कि because future का price अब उसके बेहत करीब है तो call writers के तरफ से covering देखने को में मिलना चाहिए तो बंधन मैंक का 360 के strike का call option लेकिन अगली series का because बहुत सारे broker current series में trade allow नहीं करते last two days में तो अगली series का 360 का call option करी दे इसका closing price ता लगबग 22 उर्पे 50 पैसे का यहाँ पे एक stop loss maintain करना 19 से 30 उर्पे तक का target होगा इस call option के लिए तो आज का जो पेक है वो है बंधन मैंक करे खरिदारी यह breakout के लिए तयारे कल मुझी आदे कल closing में शायद जै या फिर सुमित जी भी बंधन मैंक पर bullish होते वह दिखे तो उनका भी कहना था कि बंधन मैंक अब यहां से तेजी करने क के लिए तयार होता हुआ दिख रहा है तो देखते बंधन मैंक में क्या कुछ action आज आपको देखने को मिलता है चलिए बढ़ते हैं आगे और अब अविनाज जी भी हमारे साथ जूर चुके है अविनाज जी से लेते हैं उनका pick of the day बताएं सर गुड मानिंग अनिल जी महाराष्टर गोवर्मेंट ने लगा है इंफ्लो आनिंग जन्ता के लिए तो मुझे लग रहा है कि यहां पर करीबन और एक 50-60 रुपया करीबन 1150-11060 का नियर टम का आज का टागे पॉसिबल लग रहा है और इसका कितना इंपक्त पर आएगा अनिल जी वो आगे हम देख वो काफी दमदार आने की पॉसिबिलिटी है औरेडी मैनेजमेंट ने का है कि प्री कॉवेड लेवल्स तक अभी प्रडक्शन आ चुका है तो यहां पर डेफिनिटली एक्वायर करें मुझे लग रहा है यहां पर करीबन 1500-1100 का नियर टम का टागेट दिखता है तो यह द सब्सक्राइब में अच्छा परफॉर्म कर सकता है सुमिझ जी घुड मॉर्निंग बताएं आपकी पिक अफ़ दे क्या रहेगी सर्व वेरी गुड मॉर्निंग वेरी गूड मॉर्निंग लिपांशु पिक अफ़ दे के तौर पे मैटल स्टोक्स को सिलेक करना चीए और वेदान्दा यहां पर चार्ट के उपर अच्छा दीख रहा है वेदान्दा में आज यहां से मोमेंटम उपर का देखने को मिलना चीए औ उपर में आज इंटरेडे में देखने को मिल सकते हैं और वेदानता वेब पोजिशनली भी मेरे को यहां से अच्छा दिखते हैं तो जिन्हों ने पोजिशन्स बना रखी है वो होल्ड करें कोई भी डिप में खरदारी करें नीचे में 111-112 का सपोर्ट है तो 111 के आसपस का स्टॉप लोस दोना चीए उपर में 120 रुपे तक के लेवल वेदानता में ट्रेडिंग के लियास है और पोजिशनली 125 रुपे तक के लेवल वेदानता में देखने को मिल सकते हैं तो इसमें बाइ करके चलने का सला रहेगा बिल्कुल तो वेदानता पर करके चलिए खरिदारी और कल दुपेर आपको याद होगा कल के 2000 में अनल जी ने भी आपको खरिदारी की राय दी है 120, 125, 128 के उनके भी टार्केट्स हैं तो नज़र रखे वेदानता आज आपको आक्शन में आते हुए दिख सकता है अक्शन में भरपूर और स्टॉक्स आज के ट्रेड में रहेंगे चलिए हमारे एक्सपर्ट से उनी कुछ स्टॉक्स के बारे में बात करते हैं और जान लेते हैं कि किस तरह से मुव्मेंट आपको आते हुए दिख सकता है किस तरह से देखना चाहिए नतीजों को क्या जो करोना के कंसर्ण से या एक्जेक्यूशन के कंसर्ण से वो कहीं न कहीं अब रिकावर होते हैं दिख रहे हैं जो पूरा सेक्टर मुव्मेंट में आया अभी भी वहाँ से परिशानी दिखेगी मुझे लग रहे है कि तिपांशू सीमन्स के नंबर स्थोड़े से सॉफ्ट साइड पर आने की उमीद है और ओर ओर ओल सीमन्स एक ऐसा स्टॉक है जो इकोनॉमी डिरिवन है काफी हद तक गौवर्मेंट का बिजनस भी इनके लिए बहुत इंपॉर्टन्स रखता है तो मुझे लग रहे है कि रिजर्ट्स के बाद जो और बुक इनफलो है प्लस जो मैनेजमेंट की कॉमेंटरी रहेगी वो काफी इंपॉर्टन्स रहेगी हाला कि हमको लग रहे है कि definitely second quarter, first quarter के हिसाब से अच्छा रहेगा लेकिन overall जो order book momentum है वो हमको लग रहे है कि शायद January से ज़्यादा तेजी पकड़ेगा जो government के already contracts है वहाँ पे कैसे exhibition हो गया है वो काफी important है तो मैं समझता हूँ कि results से ज़्यादा commentary और जो outlook management देगा वो important रहेगा पर overall जिनके पास है वो hold करें लग तो रहे है कि Q2 के numbers अच्छे आएंगे लेकिन Q3 और Q4 इनके लिए बहुत important period होता है और ये management की outlook और commentary पे dependent होगा तो overall positive रवह है लेकिन मेरे ख्याल से इनके पास है वो hold करें fresh खरीदारी मेरे ख्याल से results के बाद ही लेने की इनों राय रहे ये है आपके लिए राय इस वक्त सीमेंस पर एक और स्टोक पर राय दीजे आप अविनाश जी इंगर्सवल रैंड आज इसका offer for sale retail के लिए खुला है बड़ा interesting डिख रहा है retail के लिए क्योंकि देखिए कल है ना कल institutional investors के लिए था और 578 रुपे 60 पेसे का floor price है बंद हुआ है ये 614 पर ठीक है 42 रुपई गिर गया अब जो भी price आए कि उसमें 12% discount है retail के लिए और कल 12,80,000 शेरों का OFFS था उसके लिए 35,000 शेरों के बोली आई इ institution तो interested है इस भाव में ठीक है बोलिया लगबग लगबग तीन गुना आ गई धाई गुना से तो ज़्यादा है तो retail को लगाना चाहिए ना फिर पैसा इसमें अनल जी यह एक ऐसा MNC प्लियर है जो पहले तो market expect कर रहे थी कि जिस प्रगार की shareholding MNC promoter की है वहाँ पर कोई काफी थोड़े से soft है क्योंकि इनका जो business है वह ज्यादा तर drought और you know capital goods related वाला sector है तो मुझे लग रहा है कि जिनको लंबी आवदी के लिए share में खरीदना करना है यह अच्छा discounted price है जहां पर यह position बना सकते हैं आगे चलके definitely इसमें कोई corporate action आने की उमीद लग रही है और overall company debt free है company के जो products है वो काफी well known है तो longer term के लिए खरीदे इसमें कोई short term नजरिया मत रखे यही मेरी राय रही मतूर्ट finance जरा वागले साब इसके चार्ट देखिए और इस पर आई दीजे कल स्टोक तेजी से गिरा था वापस रिकावर हुआ लेकिन फिर भी मजबूत बाजार में लाल निशान के साथ बंदो और वो भी तब जब कि सारी NBSC मजबूत करेक्ट तो इसका मतलब कुछ नो कुछ तो मामला ठीक नहीं है अब ये खबर आगई शाम को कि आई डी बाई म्यूचल फंड को जो खरीदने की इनकी योजना थी वो योजना मनजूर नहीं हुई है तो अब मतलब ये म्यूचल फंड बनने की इनके जो प्रयास ते उस पर थोड़ा सा ब्रेक लग गिया है ये साफ नजर आ रहा है तो इसकी अरजी को आरवे ने खारीज कर दिया है अब ये बताइए मुथूट फाइनस ये थोड़ी खराब ख़बर के चलते गिर सकता है क्या क्या वापस चाओदा सो चाओदा सो भी माफ किजिए ग्यारा सो ग्य मैं तो मानता हूं यह क्यारा सो के भी नीचे जाने कुछ के लिए तयार है मेरा पहला डर्गेट 1100 होका और यह जो मेरा बैरिश्म्यू है यह कैंज भूदा अगर यह इने 152 के ऊपर चले जाता है तो मेरा बैरिश्म्यू चेंज हो जाएगा मेरा मानना है 1100 तक तो यह एक से दो दिन देटी तीन मीरों का ब्रू है, स्टॉक बेरिश है, वीक है, इसमें मैं बाय करने की सला बेलिकुल भी नहीं दुनगा, इंपेक्ट ऑन बाउंस, फिस तॉप लॉस ऑफ बन वन पाई टू, मेरी बेशनी की सला है. ओके ठीक है, खरीदारी ना करें, 1100 तक की जगह तो दिख ही रही है, लेकिन सुमी जी जरा एक कैश का स्टॉक देखिए, पनामा पेट्रो, 20 से 24 नमबर के बीच में यहां पर इनके प्रमोटर्स ने 2,11,000 शेर खरीदे है, तो क्या चार्ट पर है, संकित खरीदारी करने के ल लोवर लेवल से एक तेजी दिखा रहा है, 50 रुपए से स्टॉक 76 के लेवल सग आ चुका है, और स्टॉक अभी भी ऐसा लग रहा है कि यहां से और उपर जा सकता है, स्टॉक ने एक डाउनवर्ड स्लोपिंग ट्रेड लैंग का ब्रेकाउट दिया है, तो मिरे को लग रह आते हैं, वो खड़ सकते हैं, नीचे में 771 का सपोर्ट है, उपर में 84-85 तक के लेवल जल्दी ही देखने को बिल सकते हैं यह है आपके लिए राय पनामा पेट्रो में आती ही, एक और स्टॉक है बंसल जी जिस पे आपको राय दनी है और वो है UPL, कमजोर स्टॉक है लगातार गिरते वे दिखाए जब से इनके वो मौरिश्यस वाली सबसिट्री में उनके ओरिटर का इस्तीफा हुआ है, उसके ब पर मोटर की खरीदारी हुआ हालाएं कि एक लाग शेर बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, बहुत छोटा ही है, लेकिन खरीदतों है, क्या करना है? देखी अने जी, यहां पर सबसे अची चीज है, जो एक आपने फैसिलिटी दे रखी है, नोटा की, तो यहां कुछ भी नहीं करना चाहिए, उपर में देखें तो एक रेजिस्टन्स है, 433, 435 एक रेजिस्टन्स है, उसके उपर निकल के टिके तब खरीदारी के बारे में सोचना चाहिए, और नीचे में 417 एक रेजिस्टन्स सपोर्ट है, तो 417, 433, 435 की जोन में यह ट्रेट कर रहा है, जब तक इस जोन के अंदर है, तब तक नोटा का प्रियोग करें और जिस भी डिरेक्शन में ब्रेक आउट हो, तो थोड़ा सा वेट करें और उस आउटो सेक्टर को लेकर जो खबर है, अविनाश जी उस पर आप से राहे लेना चाहता हूँ, और खबर ही आरे कि जो PLI स्कीम है आउटो सेक्टर के लिए, प्रोड़क्शन लिंक इंसेंट्री स्कीम, इस पर जल्दी से गाइडलाइन्स आ सकती है कि इनको कितना क्या फाय आउटो में हमको लग रहा है कि जिस प्रकार का ग्रोथ मारोती दिखा रहा है, हमको लग रहा है कि मारोती इस लेवल पे काफी अट्रेक्टिव है, इसको एकुमलेट करना चाहिए, अलार कि अभी भी पूरी तरह से रिकावरी आई नहीं है, लेकिन मैनेजमेंट का आउट सब्सक्राइब करना चाहिए, अलार कि यहां पर डिसकाउंट मारोती इस लेवल से भी दे सकते हैं, तो मुझे लग रहा है कि ऑटो में जरूर मारोती और हिरो मोटर कॉप पे नज़र रहे हैं मारोती हीरो मोटर कॉप यह दो स्टॉक्स हैं आटो के जहां पर आपको नज़र रखने चाहिए, देखते हैं किस सरा का आक्शन बनेगा, कल अफकोस मारोती मूब्मेंट में भी था, मैनेजमेंट ने भी हमारे साथ बुलिश आउट्टुक शेर करा था आगी की ग्रोथ के देखें, एक तो चार्ट स्रक्चर क्या बता रहा है, शनाइडेर एलेक्रिक का कुछ इंट्रेस्टिंग है इस चार्ट में? और फिर 120-122 तक का भी एक मोमेंटम बनता हुआ दिखेगा, तो मौजुद अस्तरों पर वेट इन वाच करें, 100 रुपीज के उपर एक डिसाइसिव क्लोज आने पर खरिदारी के रायरे तो शनाइडर एलेक्रिक कर नज़र रखिए, 100 के उपर जाएगा तभी थोड़ा इंट्रेस्ट आते हो है, आपको चार्ट पर देख सकता है